अगर किसी चीज को शिद्दत से चाहो तो पूरी काइनाद तुम्हें उससे मिलाने में लग जाती है ये लाइने हम सबने कई बार सुनी होंगे लेकिन उत्तरकाशी में ये सब होती हुई देख रही है जहाँ टनल में फसे 41 मजदूरों को बचाने के लिए चल रहा है सबसे बड़ा ओपरेशन दस दिन पहले हुए हादसे के बाद जो बचाव दल शुने पर खड़ा था वो आज काम्याबी के बेहत करीब है लेकिन ये सब कुछ यूही अचानक नहीं हुआ हादसे के फौरण बाद ही सरकार से लेकर एजनसियां तक मिशन मोड में रेस्क्यू में जुट गए एक साथ सब कुछ एक्टिव हो गया जमीन पर रेस्क्यू टीम ने काम शुरू किया तो सरकार अलग-अलग एजनसियों से संपर्क में जुट गए देश से लेकर विदेश तक के एजनसियों को रेस्क्यू में शामिल किआ गया किसी से सलाव ली गए तो किसी को साथ लिया गया यही नहीं दिल्ली से भी हर दिन के ओप्रेशन की जानकारी ली जाने लगी प्रधान मंत्री मोदी खुट उत्राखण کے मुक्षमंत्री से पल-पल की जानकारी ले रही वो सब हो रहा है, हमने आज बानी प्रधान मंत्री जी को भी सारी जानकारी दी यही वजह है कि अब rescue team के जहरे की मुसकान भी आने वाली काम्याभी की कहानी बया कर रही है कनल में जाने के लिए रास्तों की पहचान हो गई है दो जगों से vertical drilling के साथ ही horizontal drilling का plan भी तयार हो गया team के पास सटीक location है इसलिए अब अंदाजे पर नहीं बलकि जानकारी पर काम शुरू होने वाला है वक्त थोड़ा और लग सकता है लेकिन विशेशक्यों के पास अब मजदूरों का exact exit plan है तो आप भी तयार हो जाए भंसे लोगों के इस्तक्बाल के लिए